साथियों नमस्कार। ऑक्सीटोसिन के बारे में आप सभी ने सुन रखा है, जो भी पशुपालक है वो ऑक्सीटोसिन से जरूर परिचित है, जिसे हम पावसने का इंजेक्शन बोलते हैं। और पावसने के इंजेक्शन के नाम से मेडिकल से ला करके और कई पशुपालक जो है उसका मिसयूज कर रहे हैं, यानी बहुत ज्यादा उपयोग कर रहे हैं। तो ये क्या-क्या नुकसान करता है, क्या-क्या फायदा करता है, इसके बारे में पूरा का पूरा विवरण आज मैं इस वीडियो में लेके प्रस्तुत हुआ हूं। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी का धन्यवाद देना चाह रहा हूं कि आप हमारे इस चैनल को इतना लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। आइए वीडियो शुरू करते हैं। साथियों, ऑक्सीटोसिन जो हार्मोन है वो हार्मोन जब नेचुरल प्रक्रिया में निकलता है तो वो मस्तिष्क के हाइपोथैलेमस द्वारा बनाया जाता है और जो पोस्टेरियर पिट्यूटरी ग्लैंड है उसके द्वारा ब्लड में सिक्रेट किया जाता है। और ये जब ब्लड में सिक्रेट होता है तो जिस जगह इसकी जरूरत होती है वहां ये पहुंचता है और पशुओं में दो प्रकार के काम करता है। एक तो मिल्क लेटडाउन का काम करेगा, यानी पावसने में मदद करेगा, और दूसरा ये जो काम करता है वो है यूट्रस में संकुचन पैदा करता है। यानी मेनली इसके जो अच्छे प्रयोग है वो दो ही होते हैं, एक पावसाने में और एक यूट्रस के संकुचन में। अब पावसाने के लिए मान लीजिए कुछ ऐसी कंडीशंस होती है जहां पे इसे लीगली इस्तेमाल किया जाता है, वो भी एक निश्चित मात्रा में इस्तेमाल किया जाता है, जहां तक तो ठीक है, लेकिन जब इसका दुरुपयोग होने लग जाए, यानी कभी भी पशु दूध नहीं दे रहा है उसको लगाने लग जाएंगे और एक बार ही नहीं बार बार सुबह शाम पशु को लग जाने लग जाएंगे, तो वो पशु के लिए क्रूरता की श्रेणी में आ जाता है, जिसके बारे में मैं अभी आपको आगे डिटेल में बताऊंगा। दूसरा जो बेहतर प्रयोग होता है वो होता है डिलीवरी के समय, यानी प्रसव के समय जो प्रसव की सेकंड और थर्ड स्टेज है उस स्टेज को प्रॉपर संचालित करने के लिए यूट्रस में संकुचन पैदा होना बहुत ज्यादा जरूरी है, यानी कॉन्ट्रैक्शन होने जरूरी है यूट्रस में, ताकि बच्चा बाहर आ जाए, जहर जो है वो भी अपनी जगह छोड़ दे। तो जो कॉन्ट्रैक्शन होने वाले हैं वो ऑक्सीटोसिन हार्मोन की वजह से होता है और इसका बहुत बड़ा उपयोग ये कॉन्ट्रैक्शन वाला है। यानी डिलीवरी के समय अगर किसी भी प्रकार की दिक्कतें आ रही है तो वहां पे अगर बच्चेदानी खुली है, बच्चा बाहर नहीं निकल रहा है, यूट्रस में कॉन्ट्रैक्शन कम है, पशु कमजोर है, तो उस अवस्था में ऑक्सीटोसिन की निश्चित मात्रा पशु चिकित्सक द्वारा उपयोग की जाती है और वो एक सफल प्रयोग होता है, बहुत ही अच्छा उपयोग होता है और वहां पे ये ऑक्सीटोसिन बहुत ज्यादा फायदेमंद होता है। लेकिन मिल्क डाउन, लेग डाउन की जो पहली अवस्था है जो मैंने अभी आपको बताई है, उस अवस्था का गलत प्रयोग बहुत ज्यादा नुकसानदेह होता है पशु के लिए। अब पशुओं के लिए यह क्रूरता की श्रेणी में क्यों आता है? देखिए, अभी मैंने आपको बताया कि यूट्रस के संकुचन को बढ़ाएगा, कॉन्स्ट्रक्शन को बढ़ाएगा। इसका मतलब जब नॉर्मली आप पावसने के लिए उपयोग में लोगे तो उस समय यूट्रस का संकुचन होगा, और वो संकुचन एक समय में, जैसे मान लीजिए प्रसव के दौरान अगर किया जाता है तो कोई बात नहीं, वहां पे बहुत ज्यादा दर्द भी पशु को रहता है ऑलरेडी, और उस समय दर्द को बढ़ाया जाता है ताकि प्रसव इजीली हो जाए, तो वहां तो वो चल जाता है। लेकिन आप ये सोचिए कि पावसने के लिए आप हर रोज सुबह भी यूट्रस के संकुचन को बढ़ा रहे हैं, शाम को भी यूट्रस के संकुचन को बढ़ा रहे हैं, तो पशु को कितना दर्द होता होगा। ये बहुत ही ज्यादा दर्द होता है, उसकी वजह से पशु स्ट्रेस में आ जाता है और धीरे-धीरे करके शरीर में जितने भी हार्मोन्स हैं उन हार्मोन्स का संतुलन बिगड़ जाता है। यानी लंबे समय तक इसका अगर प्रयोग किया जाए तो अंदर हार्मोनल जो संतुलन होता है वो बिगड़ जाता है, और हार्मोनल संतुलन अगर बिगड़ गया तो इसका मतलब शरीर का पूरा ही जो तंत्र है वो बिगड़ जाता है, और विशेष तौर से प्रजनन तंत्र, प्रजनन तंत्र बिगड़ने की जो समस्याएं हैं, यानी प्रजनन संबंधी समस्याएं जितनी भी हो रखी है वो सारी ऑक्सीटोसिन हार्मोन के लेवल बिगड़ने की वजह से होती है, अगर हम रेगुलर इसका इस्तेमाल किए करते हैं तो। और जब प्रजनन तंत्र बिगड़ जाएगा, जो जनन अंग प्रॉपर काम नहीं करेंगे, जो हार्मोन सही समय पे सिक्रेट होना चाहिए वो अगर नहीं होगा तो नतीजा होगा इनफर्टिलिटी, जो कि आजकल हम सभी भुगत रहे हैं। यानी कि समय पे पशु गाभिन नहीं होगा, गाभिन हो गया तो उसका अबॉर्शन हो जाएगा। और हाँ, अबॉर्शन से मुझे याद आया कि अबॉर्शन कराने में भी ऑक्सीटोसिन का बहुत बड़ा रोल है। अभी मैंने आपको बताया कि यूट्रस में संकुचन होगा, कॉन्ट्रैक्शंस होंगे, तो इसका मतलब अगर गाभिन है, मान लीजिए कोई जो पशुपालक है वो गलती से गाभिन पशुओं को भी ऑक्सीटोसिन लगा रहे हैं, क्योंकि अधिकतर जो पावसने की समस्या है हीट में आने के बाद जब पशु कंसीव कर जाता है, उसके गर्भ में बच्चा पड़ जाता है, उस अवस्था में जब गर्भ में बच्चा है तो वो दूध देने में कई बार कई पशु आनाकानी करते हैं, और उस समय हमारे पशुपालक भाई ऑक्सीटोसिन हार्मोन का इस्तेमाल कर लेते हैं, जबकि वो ये नहीं जानते कि ऑक्सीटोसिन हार्मोन गर्भाशय में संकुचन करेगा तो अंदर बच्चा कैसे रहेगा। यानी अबॉर्शन की जो शिकायत है वो शिकायत ऑक्सीटोसिन हार्मोन के यूज करने से, अगर आपने कुछ दिन दो चार पांच सात दिन तक अगर ऑक्सीटोसिन यूज कर लिया तो जो कॉन्ट्रैक्शन होते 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 यूट्रस की जो दीवारें हैं, जो वॉल्स हैं, जो स्किन है, वो सारी कमजोर हो जाएगी और बच्चे के लिए बहुत बड़ा नुकसान होगा, अबॉर्शन भी हो जाएगा। अब कई भाई आप लोगों में से भी कहेंगे कि हम तो सर लगातार यूज कर रहे हैं फिर भी कभी अबॉर्शन नहीं हुआ। वो आपके किस्मत अच्छे थे, अबॉर्शन नहीं हुआ, लेकिन आप उस पशु की हिस्ट्री लीजिए, उस पशु का आगे का फ्यूचर लीजिए तो आपको पता चलेगा कि वास्तव में वो पशु है वो खराब हो चुका है। कुछ मैं पाँच परसेंट सात परसेंट पशुओं के नहीं कहता, बाकी नाइन्टी से ऊपर तक पशुओं में इनफर्टिलिटी की शिकायत हो जाएगी अगर ऑक्सीटोसिन रेगुलरली यूज किया जाता है तो। और पशु जब स्ट्रेस में रहेगा तो सारी समस्याएं होनी है, बार बार बीमार भी वो हो सकता है। इसके अलावा एक विशेष नुकसान और होगा, और वो नुकसान ये होगा कि पशुओं में ऑक्सीटोसिन हार्मोन, मैंने भी आपको बताया, पिट्यूटरी ग्लैंड जो है वो स्रावित करती है ब्लड में। तो अगर आप ऊपर से ऑक्सीटोसिन डायरेक्ट दे रहे हैं तो वहां से फिर जो सिक्रेशन है वो बंद हो जाएगा, कम हो जाएगा, इरेगुलर हो जाएगा। इसका मतलब आपके पशु में जब आपने इसको शुरू कर दिया ऑक्सीटोसिन को, तो उसके बाद आपका पशु इसका आदी हो जाएगा। यानी बगैर ऑक्सीटोसिन हार्मोन लगाए, बगैर ऑक्सीटोसिन का इंजेक्शन लगाए पशु पावसेगा ही नहीं। तो उस अवस्था में फिर स्थिति जो है वो विकराल हो जाती है, आप बार बार लगाने पे मजबूर हो जाते हैं और अंततः पशु इनफर्टिलिटी का शिकार होकर के और रिजेक्ट हो जाता है। ये सारी समस्याएं इस ऑक्सीटोसिन हार्मोन की वजह से होती है। इसके बारे में हमें गौर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब इसे सरकार ने बैन तो कर दिया, लेकिन पूरी तरीके से बंद नहीं हुआ है। मार्केट में चोरी छुपे मिल रहा है, कहीं ना कहीं मिल ही जाता है डेयरी फार्मर्स को। तो आप, मैं इस वीडियो के माध्यम से सभी से अनुरोध करना चाहूंगा कि ये बहुत ही उपयोगी हार्मोन है अगर इसका सही जगह उपयोग किया जाए। जैसे प्रसव के समय उपयोग किया जाता है पशु चिकित्सक के द्वारा, या मिल्क लेटडाउन जहां पर समस्या हो। समस्या कैसी, मान लीजिए अबॉर्शन हो गया है और अबॉर्शन के बाद पशु की जो मिल्क ग्लैंड है वो पूर्ण रूप से विकसित नहीं हुई है और वास्तव में ऑक्सीटोसिन हार्मोन की वहां पे कमी है, तो आप पशु चिकित्सक की सलाह से निश्चित मात्रा में और निश्चित दिन के लिए आप लगा सकते हैं। वहां पे प्रयोग इसका बहुत ही बेहतर रहता है। लेकिन एक बार आप पशु चिकित्सक की सलाह लेंगे और अगर उन्होंने कह दिया कि आप इसे इतने दिन लगाएं, लेकिन वो बात मानेंगे नहीं और कंटिन्यूसली अगर लगाते गए तो पशु बांझपन का शिकार लगातार होते रहेंगे। इसलिए आप सभी इसका प्रयोग बहुत ही सोच समझ के करें।